Hello guys, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि अगर आपके Redmi 12C में slow charging problem देखने को मिल रहा है तो इस प्रॉब्लम को जो है आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो अगर आपके पास एक Redmi 12C phone है और आपका फ़ोन बहुत ही स्लो चार्ज हो रहा है तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आज बताने वाला हूँ गाइस। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर slow charging problem को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर से आप लोगों को ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन है, mobile data, wifi, Bluetooth, hotspot, nearby share, location, बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर से अगर आप लोगों के फ़ोन में ये सब ऑप्शन ऑन है तो इन सबको जो है आप लोगों को ऑफ़ कर देना है अगर आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो तो, ठीक है गाइस। तो ऑफ़ कर देने से जो है आप लोगों का slow charging problem solve हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, अगर आपके बैकग्राउंड में बहुत सारे एप्लीकेशन यहाँ पर रन हो रहे हैं तो मैं यहाँ पर आप लोगों को एग्जाम्पल के लिए दिखा देता हूँ गाइस रन करके, ठीक है गाइस। तो यहाँ पर अगर आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके का एप्लीकेशन बहुत सारे रन हो रहे हैं बैकग्राउंड में तो भी जो है आप लोगों को slow charging problem देखने को मिल जाएगा। क्योंकि गाइस बैकग्राउंड में रन होने से क्या होता है, ये सब बैकग्राउंड में चलते रहते हैं और ये सब बैकग्राउंड में रहने से ये सब जो है चार्ज लेते रहते हैं अपने फ़ोन का। तो जब आप लोग चार्ज लगाओगे चार्ज में तब जो है स्लो चार्ज होने लगेगा। तो इसलिए गाइस इन सबको जो है क्लियर कर देना है। क्लियर करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पर एक क्रॉस का बटन है, इस पर क्लिक कर दीजिए, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो बैकग्राउंड में गेम वेम आप लोगों को नहीं रखना है चला के, बहुत आप लोगों का चार्जिंग स्लो होगा, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है उसके बाद यहाँ पर से आप लोगों को प्ले स्टोर पे क्लिक कर देना है। प्ले स्टोर ओपन होने के बाद यहाँ पर देख सकते हो ऊपर के साइड में एक जीमेल का प्रोफाइल होगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे देख सकते हैं एक सेटिंग्स का ऑप्शन है ये वाला, तो इस सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन है इस नेटवर्क प्रेफरेंस का, अगर हम इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही यहाँ पर तीन ऑप्शन आ जाएंगे। आप लोग देख सकते हैं तीन ऑप्शन यहाँ पर शो हो गए हैं। और यहाँ पर से बीच वाला ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं गाइस ऑटो अपडेट ऐप्स, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही देख सकते हैं फिर से तीन ऑप्शन आ गए हैं। अगर आपके फ़ोन में इन दो ऑप्शन में सेट है, जैसे कि ओवर एनी नेटवर्क्स और ओवर वाईफाई ओनली, ठीक है, इन दोनों में से एक में सेट होने से क्या होगा गाइस, आपके फ़ोन में जब भी डाटा ऑन करोगे आप लोग या वाईफाई को कनेक्ट करोगे, ऑटोमेटिकली जो है एप्लीकेशन बैकग्राउंड में अपडेट होते रहते हैं, ठीक है। तो इससे अगर ऑटोमेटिकली बैकग्राउंड में एप्लीकेशन अपडेट होंगे तब भी जो है आप लोगों को slow charging problem देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर से इसको ऑफ करना है गाइस। ऑफ करने के लिए देख सकते हैं यहाँ पर एकदम लास्ट वाला option don't auto update apps, तो इस ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ओके पे क्लिक कर दीजिए। अभी ऑप्शन ऑफ है, ऑफ हो गया गाइस। अभी आपके फ़ोन में बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होगा।
तो ऐसे करके भी जो है आप लोग अपने slow charging problem को सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, अपने फ़ोन को एक बार सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के लिए यहाँ पर आप लोग सेटिंग्स में जाइए। उसके बाद यहाँ पर से आप लोग नीचे स्क्रॉल डाउन कर लीजिए और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गाइस पासवर्ड्स एंड सिक्योरिटी का, इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को फिर से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना होगा और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गाइस प्राइवेसी का, देख सकते हैं ये वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ गए हैं। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है गाइस सिक्योरिटी अपडेट, देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है सिक्योरिटी अपडेट का, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन मिलेगा। ठीक है गाइस, तो मेरे फ़ोन में फ़िलहाल कोई भी अपडेट नहीं आया है। मेरे फ़ोन में ऊपर लिखा हुआ है guys your system is up to date. मेरा जो फ़ोन है पहले से ही अपडेट है, इसलिए यहाँ पर कोई भी डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आया है। अगर आपके फ़ोन में सॉफ्टवेयर अपडेट आया होगा तो यहाँ पर से आप लोग उसको डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर से सॉफ्टवेयर अपडेट कर लीजिए और आपका फ़ोन का जो slow charging problem है यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, अपने चार्जर को चेक कर लीजिए एक बार। चार्जर ही मेन रोल निभाता है चार्जिंग के लिए। अगर आप लोगों का फ़ोन का चार्जर ही ख़राब होगा तब भी जो है आप लोगों को slow charging problem देखने को मिल जाएगा। तो अपने चार्जर को चेक कर लेना है, किसी दूसरे के चार्जर से आप लोग अपने फ़ोन को चार्ज करके चेक कर लीजिए। अगर दूसरे के फ़ोन से चार्ज करने से आप लोगों का फ़ोन चार्ज हो रहा है तो अपने फ़ोन का चार्जर जो है उसको चेंज कर लीजिए। चेंज करने के बाद आप लोगों का slow charging problem solve हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को पिन को चेक कर लेना है, अगर पिन ख़राब है तो पिन को आप लोग चेंज कर सकते हैं। उसके बाद भी आप लोगों का slow charging problem solve हो जाएगा। ठीक है, ये दो दो जो मैंने टिप्स बता लिए बताए हैं आप लोगों को लास्ट में, चार्जिंग वाला और ये चार्जिंग पिन वाला, चार्जर और चार्जिंग पिन वाला, ये दोनों टिप्स एकदम लास्ट में करिएगा। जब आप लोगों का मैंने दिए हुए पहले टिप्स काम नहीं आएगा तो ये लास्ट में आप लोग ज़रूर से कर लीजिएगा। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Redmi 12C में slow charging problem को सॉल्व कर सकोगे। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।